हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Udit Narayan Vishwakarma और स्वागत है आप सभी का Udit Pharmacy के इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने वाला हूं कि यदि आप अपना डी.Pharma कंप्लीट कर चुके हैं और आप तुरंत अपना रजिस्ट्रेशन करा के मेडिकल स्टोर ओपन करना नहीं चाहते, आप चाहते हैं कि आगे कुछ स्टडी करें, हायर स्टडी की तरफ जाएँ, तो आज के इस वीडियो में यही मैं क्लियर करने वाला हूँ कि डी.Pharma के बाद ऐसे कौन कौन से ऑप्शन हैं कि आपको बीएससी करना चाहिए, कि आपको B.Pharma करना चाहिए। बहुत से स्टूडेंट होते हैं जो बीएमएलटी या बीएससी नर्सिंग या रेडियोग्राफर, रेडियो टेक्नीशियन, अल्ट्रासाउंड, इस तरह के काफ़ी कोर्सेस अवेलेबल हैं, उनके तरफ जाना चाहते हैं। तो इस वीडियो में उन्हीं के बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन से ऑप्शन हैं जिन्हें आप कर सकते हो और इसी के साथ आपके लिए क्या खास हो सकता है, और यदि आपका कुछ प्लान है कि हम ये करना चाहते हैं तो सबसे खास बात कि आपको कौन सा कोर्स करना चाहिए। ज़्यादा कन्फ्यूज ना होइए। डी.Pharma करने के बाद यदि आप आगे हायर स्टडी में कुछ कोर्स करना चाहते हैं तो डेफिनेटली इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो को देखने के बाद काफ़ी डाउट आपका क्लियर होने वाला है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि यदि आप अपना डी.Pharma कंप्लीट कर चुके हो, सेकेंड ईयर हो गया है आपका, और अब आपका मेडिकल स्टोर ओपन करने का या कहीं जॉब करने का यानी पढ़ाई को बंद करने का प्लान नहीं है, आगे स्टडी करना चाहते हैं, तो आपके पास क्या-क्या ऑप्शन है। तो सबसे मेन बात भैया, ध्यान से मेरी बात को सुनना, किसी ने यह क्लियर नहीं बताता है, लेकिन मैं इस वीडियो में क्लियर आपको बता रहा हूं कि डी.Pharma कंप्लीट करने के बाद वह कोई ऑप्शन आपके पास है तो only one B pharma lateral entry, यानी B.Pharma के डायरेक्ट सेकेंड ईयर में आपका एडमिशन मिल जाएगा बी फार्म के थर्ड सेमेस्टर में, और कोई भी दूसरा ऑप्शन नहीं है। भाई ऐसा क्यों? क्या हम बीएससी नहीं कर सकते? क्या हम बीएससी नर्सिंग नहीं कर सकते? क्या हम बीएमएलटी नहीं कर सकते? सर हमें तो अल्ट्रासाउंड टेक्नीशियन बनना था, हम तो रेडियोग्राफर का कोर्स करना चाहते थे, हम तो एनेस्थीसिया टेक्नीशियन बनना चाहते थे, तो क्या ऑप्शन है कि नहीं है डी.Pharma यदि हम कर लिए तो? है मेरे डियर, है, लेकिन बात को समझो। आप डी.Pharma के बाद पूछ रहे हो ना कि इंटरमीडिएट के बाद पूछ रहे हो, तो एक चीज़ का विशेष ध्यान रखिए कि यदि आप डी.Pharma के बाद डायरेक्ट किसी कोर्स में आपको एडमिशन मिलेगा डी.Pharma के सर्टिफिकेट के बेस पे, यानी डी.Pharma को जो मार्कशीट होती है उसके लिए जिसमें कुछ वैल्यू मिले कि आप डी.Pharma करके ही इस कोर्स को कर सकते हो, तो only one B pharma lateral entry, यानी डिप्लोमा आप किए हो और बैचलर यानी ग्रेजुएशन में B.Pharma में डायरेक्ट आप सेकेंड ईयर में यानी थर्ड सेम में आपको एडमिशन मिल जाएगा। ठीक है डियर, वहीं पे हम बात करें कि क्या बीएससी में एडमिशन नहीं मिलेगा? डेफिनेटली मिलेगा मेरे भाई, लेकिन फार्मेसी का कोई वैल्यू नहीं है। फार्मेसी के सर्टिफिकेट को अपने साइड रखो, हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के जो भी मार्कशीट है, जो भी सर्टिफिकेट है उसको लेकर के जाओ। जब भी कॉलेज में टीसी की भी रिक्वायरमेंट होगी, ट्रांसफर सर्टिफिकेट, तो आपको आपके इंटरमीडिएट वाले कॉलेज से जाकर के आपको टीसी लेना होगा, अगेन आपको वहाँ जमा करना होगा। सिर्फ आप ये सोच करके जाओगे कि मैं डिप्लोमा करके बीएससी करने जा रहा हूँ, डिप्लोमा का सर्टिफिकेट लगेगा, तो मेरे भाई आप हो गलत। और इसी प्रकार से यदि आप करना चाहते हो नर्सिंग यानी बीएससी नर्सिंग, ठीक, या फिर आप करना चाहते हो BMLT bachelor of medical lab technology, या और भी इस तरह के रेडियोग्राफर का कोर्स है, एक एनेस्थीसिया टेक्नीशियन का कोर्स है, रेडियोग्राफर का, मतलब बहुत सारे ऑप्शन आपके पास हैं पैरामेडिकल कोर्सेस में। तो यदि इनमें से कोई भी आप कोर्स करना चाहते हो तो आपको सिर्फ और सिर्फ ज़रूरत पड़ेगी इंटरमीडिएट की, और वह होना चाहिए उस कोर्स के जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके अकॉर्डिंग। यदि आप अपना इंटरमीडिएट फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के साथ कंप्लीट किए हो और आप चाहते हो कि भैया हम लैब टेक्नीशियन का कोर्स कर ले, बिल्कुल पॉसिबल ही नहीं है। आप चाहते हो कि हम नर्सिंग का कोर्स कर ले, बीएससी नर्सिंग में एडमिशन ले ले, तो पॉसिबल ही, क्योंकि इनके एडमिशन के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसमें ही यह मेंशन है कि इंटरमीडिएट फिजिक्स केमिस्ट्री और बायो के साथ कंप्लीट होना चाहिए। लेकिन यहीं पे यदि आप बायो कंप्लीट करके अपना फार्मेसी की हो तो एडमिशन ले सकते हो। अभी भी कंफ्यूज हो, चलिए इसको भी क्लियर कर देते हैं। यदि आप इंटरमीडिएट फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ या फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के साथ क्लियर करते हो तो आप कोई भी स्ट्रीम के साथ क्लियर किए हो आप फार्मेसी कर सकते हो, लेकिन नर्सिंग नहीं कर सकते हो। और वहीं जब बात आती है लैब टेक्नीशियन की, नहीं कर सकते हो। वहीं जब बात आती है कि ओटी टेक्नीशियन की, नहीं कर सकते हो यदि आप मैथ से किए हो तो। सभी में बायोलॉजी कंपलसरी है, यानी फिजिक्स केमिस्ट्री बायो आपका होना ही चाहिए। लेकिन फार्मेसी में ऐसा कुछ भी नहीं है। फार्मेसी में आप मैथ या बायो किसी भी ग्रुप से इंटरमीडिएट कंप्लीट किए हो कर सकते हो। और जब बात करते हैं लैब टेक्नीशियन की या कहीं ना कहीं एनेस्थीसिया टेक्नीशियन की, ओटी टेक्नीशियन की या नर्सिंग कोर्स के बारे में बीएससी नर्सिंग की, तो यहाँ पे डी फार्मा के बाद एडमिशन नहीं मिलता है, यहाँ पे एडमिशन मिलता है आपके इंटरमीडिएट के बाद। तो समझ गए डियर। अब बात करते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। इतना लेक्चर दिए तो काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। अगर वाकई में कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिए। फिर भी यदि कुछ लगता है कि समझाने में कमी सी है भाई, बता देना, दिन पर दिन इंप्रूव करूंगा कि उसे सही करूं। चलिए अब बात करते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। तो बहुत से स्टूडेंट का ऐसा मानना होता है कि सर डी फार्मा तो कर लिए, अब हम लैब टेक्नीशियन का कोर्स कर लेंगे तो साथ में अपना मेडिकल स्टोर और यहाँ पे ब्लड कलेक्शन सेंटर ओपन कर लेंगे। क्या पॉसिबल है? बिल्कुल यस पॉसिबल है, कर सकते हो। साथ में अपना एक तरफ मेडिकल स्टोर और एक तरफ अपना ब्लड कलेक्शन सेंटर, जिसमें आप ब्लड वगैरह की चेकिंग करो या किसी लैब से अपना जो है कि कनेक्ट कर लो और वहाँ पे आप ब्लड सैंपल ले करके भेज सकते हो। और उससे भी आपको एक बेहतर ऑप्शन रहेगा कि आपके पास कहीं ना कहीं दो बिजनेस है, एक लैब टेक्नीशियन का अपना एक ब्लड चेक करो और एक अपना मेडिसिन सेल करो। इसी के साथ यदि किसी हॉस्पिटल में जाना चाहते हो और आपको ऐसा लगता है कि भाई मैं फार्मासिस्ट हूँ और मुझे नर्सिंग का भी काम करना है, तो आप ये भी कर सकते हो। क्या सैलरी इंक्रीज होगी? डेफिनेटली होगी। यदि आपके पास अलग अलग सेक्टर के दो डिप्लोमा हैं, दो पैरामेडिकल हैं, फार्मासिस्ट भी आप हो, नर्स भी आप हो, या लैब टेक्नीशियन भी आप हो, ओटी टेक्नीशियन भी आप हो, या अल्ट्रासाउंड टेक्नीशियन भी आप हो, या कुछ भी और भी आप कोर्स करे हो एडिशनल में, तो इसका एडवांटेज आपको मिलता है। अब आपको क्या करना है यह डिसाइड आपको करना पड़ेगा, क्योंकि यदि आपको भाई मेडिकल स्टोर खोलना है, मेडिकल स्टोर के साथ आप चाहते हो कि आप अपना लैब टेक्नीशियन का जो है ब्लड कलेक्शन सेंटर खोले लैब टेक्नीशियन करके, तो भाई यहाँ पे आप एक्सरे टेक्नीशियन करोगे तो थोड़ी ना खोल सकते हो।
और जब बात रहे कि किसी हॉस्पिटल में आपको जाना है और आप फार्मासिस्ट भी हो और साथ में आप लैब टेक्नीशियन भी हो, तो क्या दोनों जगह कैसे काम करोगे? भाई पॉसिबल नहीं है। लेकिन हाँ, कोई ऐसा हॉस्पिटल है जो अभी अभी नया है, स्टार्ट हुआ है या उस पर बहुत ज़्यादा पेशेंट नहीं आते हैं, तो यहाँ पे कुछ इसका एडवांटेज मिल सकता है कि आपको दोनों कार्य आता भी है और दोनों का आपके पास डिग्री या डिप्लोमा भी है, तो जो वहाँ के हेड है वो अगर वो चाहें तो आपके थोड़ा सा कहीं ना कहीं एडवांटेज ज़्यादा मिल सकता है। तो इस तरह की बात है। और लगभग अब आप समझ पा रहे होंगे कि आपको क्या करना है, उसके अकॉर्डिंग आपको डिसीजन लेना पड़ेगा। बहुत से बच्चे बीएससी करते हैं, भाई बीएससी का क्या एडवांटेज है? क्या कहीं ऐसा हो सकता है कि आपका डी फार्मा भी मांगे और साथ में बीएससी मांगे? तो नहीं। लेकिन हाँ, डेफिनेटली यहाँ पे जैसा कि मैं स्टार्टिंग में बताया कि एक और ही एक ऑप्शन है सिर्फ बी फार्मा लेटरल एंट्री। तो जब भी आप जैसा ड्रग इंस्पेक्टर का आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो, भाई फार्मेसी में बहुत ही रेपुटेटेड जॉब माना जाता है डीआई का, ड्रग इंस्पेक्टर, तो आप क्या डी फार्मा के बाद डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो? नहीं कर सकते हो। लेकिन डेफिनेटली आप B.Pharma के बाद ग्रेजुएशन के बाद अप्लाई कर सकते हो। इसी प्रकार से और भी कई ऑप्शन होते हैं आपके पास। तीन साल आपको B.Pharma करने में भी लगेगा डी फार्मा के बाद, और तीन साल ही आपको बीएससी कंप्लीट करने में भी लगेगा, क्योंकि बीएससी में भी एडमिशन होगा तो ओनली वन इंटरमीडिएट के बाद होगा। यानी सिंपल सा कहने का मतलब यह है कि भैया डी फार्मा कंप्लीट कर लिए हो, डी फार्मा डायरेक्ट कोई ऑप्शन है तो वह सिर्फ B.Pharma है लेटरल एंट्री। अदरवाइज जितने भी ऑप्शन आपके पास हैं टोटल ऑप्शन वह यहाँ पे इंटरमीडिएट के बाद ही हैं। तो इंटरमीडिएट तरफ आप ध्यान दो, आप D.Pharma के बाद क्या करें यह पूछोगे तो सिर्फ एक ही रिप्लाई रहेगा, B pharma lateral entry, otherwise कोई भी ऑप्शन नहीं है। लेकिन क्या नहीं पढ़ सकते? पढ़ सकते हो भाई इंटरमीडिएट के बाद। दो साल आप गैप किए हो, फार्मेसी में दिए हो टाइम, लेकिन जो भी कोर्स करोगे वो इंटरमीडिएट के सर्टिफिकेट के बेस पे करोगे, इंटरमीडिएट के टीसी के बेस पे करोगे, हाई स्कूल के टीसी के बेस पे करोगे, ना कि आप सॉरी हाई स्कूल के टीसी के नहीं, हाई स्कूल के रिजल्ट जो भी मार्कशीट वगैरह है आपका इंटरमीडिएट का लगेगा वो सारा। हाई स्कूल का भी लगता है, इंटर का भी लगता है, लेकिन ट्रांसफर सर्टिफिकेट जो है आपका इंटरमीडिएट का ही देना पड़ेगा। लेकिन B.Pharma जब करते तो B.Pharma में आपका डिप्लोमा का ट्रांसफर सर्टिफिकेट और डिप्लोमा की मार्कशीट लगती। क्या सभी चीज़ क्लियर है? अगर क्लियर है तो कमेंट में यस लिखो और वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।